ना पूड़ी ना कचौड़ी। आज हम बनाने वाले हैं एक कप चावल के आटे से एकदम नया नाश्ता। जब भी अगर जल्दी में कुछ नया नाश्ता बनाना हो तो इसे आप झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए एक कप चावल के आटे से नाश्ता बनाएँगे, जो आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। गैस पर चढ़ाएँगे एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे दो कप पानी। आप इसकी नाप कटोरी से भी कर सकते हैं। और साथ में डालेंगे नमक, तो आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तो यहाँ पर आप कोई भी कुकिंग तेल ले सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन, तो इससे हमारा नाश्ता एकदम सॉफ्ट बनेगा। और पानी हल्का सा गर्म हो जाने के बाद इसमें डालेंगे एक कप चावल का आटा। जिस कप से हमने पानी लिया है उसी कप से एक कप चावल का आटा डाल देंगे। मेजरमेंट को आपको ध्यान रखना है। इतने में परफेक्ट डो लगकर तैयार होगा। बस गैस का फ्लेम यहाँ पर तेज़ ही रखना है और इस डो को हमें लगाना है जब तक एकदम गाढ़ा ना हो जाए। चावल का आटा तो आसानी से मार्केट में भी मिल जाता है, लेकिन आप घर पर भी चावल को धोकर सुखाकर तैयार कर सकते हैं। चावल का आटा तैयार हो जाएगा। तो देखिए डो भी अच्छे से हो गया है। गैस बंद कर देते हैं। तो चलिए इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बर्तन में और इसे थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। तो आप ऐसे ही चिकना कर लें या हाथ में थोड़ा सा तेल लगाकर भी चिकना कर सकते हैं। तो चावल का आटा है, थोड़ा सा हाथ में चिपकेगा ही। तो इस नाश्ता को बनाने में कोई झंझट नहीं है। तो ये देखिए स्मूथ सा आटा लगकर तैयार हो गया है, बहुत सॉफ्ट है। तो चलिए अब इसे बेल लेंगे। तो आटे में से एक लोई ले लेंगे, थोड़ा सा बड़ा ही लोई लेंगे। तो चलिए इसे बेल लेते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे ताकि जो ये नाश्ता हम बनाने वाले हैं ये चिपके ना। तो इसको हमें बेल लेना है। तो आप चावल के आटे की रोटी बनाते हैं तो आप भी आराम से बना लेंगे और बनाना भी बहुत आसान है। और ये देखिए यहाँ पर हम ले लेंगे कोई भी डब्बा का ढक्कन। तो आपको जितना बड़ा बनाना है उस हिसाब से यहाँ पर काट सकते हैं। इससे हमारा नाश्ता एक जैसा बराबर बनेगा। और साइड के आटे जो बच गए हैं दोबारा से हम बेल कर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए एक नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए इसे हम सेक लेते हैं।
तो इस तरह से आप बेल कर इस तरह से काट लीजिएगा। अब एक तवा गरम कर लेंगे। हल्का तवा गरम हो जाने के बाद ऊपर से थोड़ी आंच लगेगी तो हम डाल देंगे हमारा चावल का नाश्ता। हल्का सा सीख जाने के बाद पलट देंगे। तो यहाँ आप घी, तेल कोई भी लगा सकते हैं। दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ पर आपको तेल घी का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप ऐसे भी सूखे बना सकते हैं। तो इसे सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो चावल की रोटी बनाकर खाते हैं तो उससे भी इसे बनाना बहुत आसान है। इस रेसिपी को आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एकदम सफ़ेद हमारी chawal ke aate ka nashta बनकर तैयार होगा। एकदम ये अच्छे से पक जाती है, ऐसा नहीं कि कच्चा रह जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो जब भी आपको चावल रोटी खाने का मन ना हो तो इस नाश्ते को आप ज़रूर बनाएं। बहुत ही सॉफ्ट बनी है। आप इसे किसी भी सब्जी या चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो हमने सारे नाश्ते को तैयार कर लिया है और ये एकदम सफ़ेद बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। तो आप भी इस नाश्ते को बनाएं और मज़े से सब्जी या चटनी के साथ खाएं और कमेंट में बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।